दिपावली को लेकर पूरे देश में रौनक नजर आ रही है और व्यापार का क्या कुछ हाल है जगे जगे की तस्वीरे हम आपको दिखाएंगे तो शुड़ू करते हैं हम यूपी की खबर के साथ इस बार दिपावली की इस्ति जानने के लिए जब यूपी के अमेठी के कुमहारों से बात की गई तो नो ने कैमरे के सामने अपना दर्द बया किया उनका साफ तोर पर कहना है कि चाइनीज आइटम्स के आगे मिटी के दियों को पूछने वाला कौन है दिन प्रति दिन साल मिटी के खिलोंने दिये और बरतन बनाने वाले हम लोगों का रोजगार खत्म होता जा रहा है सरकार के द्वारा प्लास्टिक बैन करने के बावजूद आज भी बाजारों में कुलहर की बजाए प्लास्टिक ग्लासों का खुले आम प्रयोग हो रहा है जिसके चलते हम वह मन्दहिर्ध मार करते हैं ऐसे में एक कोहा प्रिजापती बिरादरी के लोग होते हैं जो मित्टी के दियें बनाते हैं और वो दियें मिट्टी के दियें से हम अपना घर रोसन करते हैं इसमें हम मौझूद हैं अमिठी के परशाओं गाव में आहां पर आप आप देख सकते हैं कि एक कुमहर जाज के लोग हैं जो मिट्टी के बरतन बना रहे हैं मिट्टी के दियें बना रहे हैं और मिट्टे के दियें ये बेशते हैं और इसी से इनकी रोजी रोटी चलती है और ऐसे में कुरोना के समय में इनके उपर कैसे विती है और किस प्रकार से ये लोग अपना जीवन यापन कर रहे हैं और दी पाली में इनका किस परकार से होगा उसके हम बात करेंगे जी क्या नहीं आपका ईत्र वहां पर लिए करे घंस पर कार तो तो पहले कि आप आपकी बार अपकी चूर्टम करते हैं गई करते हैं कि आपकी बार आपका प्सभिकर लुक्त imagen के जोमा करते हैं कि पूरा निकल या अपकी जो महनत लागत हैं देखको उसको तब नहीं बता सकते हैं लेकिं उम्मीद अपने तरफ से तलखा हूं कि जो है कि निकल जाएगा निकल जाएगा तो यह हमारे साथ यह प्रजापती जी थे एक और भी है इनसे हम बात करते हैं जो आप काम करें क्या नाम यह आप रहा है यह बताएए आप निट्टी को बरतर बना रहे हैं क्या लगता है कि दीपावली में अपकी बार आपका यह पूरा निकल जाएगा मिहनत आ जाएगी आप कोसिस में तो यह हैं अब देखो उपर वाले क्या करते हैं अच्छा तो क्या इसके अलामा आप और भी कोई काम करते हैं और कोई नहीं करते हैं उसकाली में दूरी कर लेते हैं तो घ्यूइन प्रोल सेेजिक अभद करोने में कुछ सामान ही गाता है, क्या उम्मीत करते हैं कि लोग आप से आपके बर्टनों को आपके डिये को ले अपको उम्मीत तो यहीं दिख रहा है तो यह हमारे साथ यह लोग थे जिनका साफ़त ना की को पर यह विए जाने में दिवाली है कि अ यहलिए उल甜 को उसको नहीं खरी देंगे तो ईदर आ यह समालें गया ऐसे में इनकी विक्री होगी और इनका भी जीयों न्यापन होगा तो राश्कमारी अस्वाल एन्बी नीज अमिठी दिवाली के तयोहार पर बाजारों में रॉनक देखने को मिल रही है लोग बाजारों में सामान लेते हुए दिखाई दे रही हैं जिसमें सोना और चौ वद्दा विजद्र पार्थी के ग्राउंड जीरो से यह रिपोर्ट कर स्री राम के अयोध्या वापिस आने पे दीपावली का तेवहार मनाया जाता है दीपावली आते ही बाजारों की राउनक तेजी के साथ बढ़ गई है यहां पे आप हमारे साथ देख सकते हैं कि दीपक की विक्री भी बढ़ रही है दीपक की विक्री के साथ साथ बाजारों में यहां पे ज्यादा भीण भान दिखाई दे रही है यहां पे आप हमारे साथ देख सकते हैं पीछे मूर्तियों की विक्री तेजी के साथ बढ़ रही है और मूर्तिया भी लगाई जा चुक चाहूंगा मैं कैमरामेन से चाहूंगा कि एक बार दिखाएं कि मार्केट में भीनवान कितना ज्यादा बढ़ गया है और दीपावली के तेवार में सबसे पहले तो प्रसासन को यह ध्यान में रखना चाहिए कि तेवार आ चुका है और तेवारों में आसपास के लोग बाज बाजारों में बनती है यहां पर छोटी सी बच्ची आप देख सकते हैं कि यहां पर दीप बेंच रहे हैं इनसे हम बाद करना जाएंगे क्या नाम है पेटा गारी केश्री यह दीपक आप कितने में दस का बीस दस रुपए का बीस है और यह बड़ा वाला दस का बारा दस का बारा दीपा वली का मनाएंगी पटाखे भी फोड़ेंगी चलिए साफधानी के साथ फोड़िये का पटाखे और यहां पे बाता दिखाई दे रही है इसी के साथ मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहां पर आप देख सकते हैं माता लक्षमी की और गड़ेश जी की प्रतिमा अभी भी करें यहां पे सजावत के सामान रखे हुए हैं यहां पर हमारे साथ इस दुकान के ऑनर है मैं इनसे बात करना अच्छाँ गुमार कप्ता यह कब से आप माता की मूर्टीयों की विक्री कर रहे हैं यह बहुत से हो रहा है इसके पहले हमारे पापाव करते आ चीक करते हैं तो हम आता तो यह मूर्थियां कैसे देते हैं सब अलग रेट यह रेट चैन फोकस की इन है यहां लगा लेते हैं यह आज धन्तेरस का तेओहर है और यह भी देख़ा जाए तो मार्केट में चहल पहल बहुत ज़्जादा-बहुत तो यह तो एंसतों पुरा फाइनल हो जाता है तो यहां पटाके भी आप शजावट का सामान और कूल माला श्मल मालन की यह यहां पर देख सकते हैं यहांपे जैसे उन्होंने बताया माता लक्षमी और गड़ेश जी की मूर्थि बैस्ते हैं और धन तेरस में तो विसेष कर माता लक्षमी और गड़ेश जी की पूजा करना सुब माना जाता है और यहां पे लेकिन एक चीज देखने वाली यह है कि मार्केट में भीडवाण बहुत ज़्यादा है लेकिन प्रसासन की तरफ से कोई भी तैयारी नहीं की गई है मार्केट में जाम लगने के चांसे मैं चाहूंगा एक बार आप जूम करके दिखाएं वहां से ट्रक आ रहे हैं मार्केट है यह लेकिन ट्रक मार्केट में आ रहे हैं इससे कोई बड़ा हादसा होने की आसंका बनी रहती है लेकिन प्रसासन इस बात से पूरी तरह से बेखबर है और यहां पे जाम लगातार लग रहा है इस बाद से प्रसासन को कोई भी किसी तरह से सज्ञान में नहीं है कि प्रसासन यहां पे जो बड़े ट्रक आ रहे हैं, बड़े ट्रकों को बाई पास के रास्ते से निकलवाया जाए एन्बी नियूज के साथ संबादाता विजैटिवारी रीवा रौशन करने का काम कर रही हैं, इन्हें इस काम के लिए प्रेरित किया गया है 12 बंकी पुलिस ने अब यह सम्मान के साथ अपना जीवन यापन कर रही है इस काम में सबसे पहले आगे आई हैं इनकी महिलाइं जो सम्हू बना कर इस काम को करने का बीड़ा उठा चुकी है दीपावली में इनके पास पूरे जिले से बड़े ओर्डर मिल रही है इनके उठावर्दन के लिए पुलिस इने ओर्डर भी दिलवा रही है और हर संभव मदद भी कर रही है इसी क्रम में उतरप्रदेश सरकार ने भी दियों का एक बड़ा ओर्डर देकर इस गाउं को दीपावली की सौगात दी है लग रहा है जो गलत काम परिले होता था उसे चोड़के लोग अच्छे काम करते हैं लोगों को बताते हुए भी बहुत अच्छा लगता है नहीं पर भी हम जाते थे तो हमें नहीं कहे पाते थे कि लोग पूछते तुम्हारे गाओं में क्या काम होता है तो हम लोग नहीं बता पाते थे कि क्या काम होता है पर अब जब कोई पूछता कि क्या काम होता है तो हम लोगों को बताते कोई भी बहुत अच्छा लगता है कि ह हमारे गाउं की लड़किया पेंट करती हैं दिया पेंट और महलाएं दिया बनाती हैं धनी में जनपत बारविंकी के थाना रामनगर में एक गाउं चैनपुरुआ है नदी के किनारे बसा ये गाउं पिछले करीब दो दश्कों से अवैच शराब बनाने के लिए कुख्यात यहां की बनीवी शराब नकिवल बारविंकी बिल्किया आसपास के जन्पतों में भी बेची जाती थी दूर भागे था कि यहां के रहने वाले लोग भी उसी शराब के आदी हो गए थे जिसमें बहुत से लोग ने अपनी जान गवादी बहुत से लोग अपाहिज हो गए इतने अधिकारियों से वमर्श किया कि हम क्यों ने एक आमूल परिवर्टन इस गाओं का करें कि यहां के लोगों में को हम एक और्टनेट रोजगार के अवसर दें जिससे की हमेशा हमेशा के लिए यह जो कलंक इस गाओं का है वो दूर हो सके पुलिस की चौपाल लगी विश्वास करना बड़ा मुश्किल था कि हम जो काम पिछले 25 सालों से कर रहे हैं उसको छोड़कर हम दूसरा काम करेंगे और उससे ज्यादा पैसा हमको मिलेगा एक अवसर था हम लोगे पास तो हमने 20 वैक्स से यह दियाली बनाने की ट्रेनिंग वहाँ दी यह दिये उनक हैं उन्होंने इसको साफ किया इसको पेंट किया और अगले ग्रूप को अपने ग्रूप को दे लिया जिसने उतलब दिकराई गई यह बत्ती और वैक्स को पिगला कर यह दीपक्त दीपावली के मदे नजर बेमेत्रा के महिलाओं ने 14,000 दिये बनाई हैं उन्होंने पताय है कि एक दिये को बनाने में पांच मिनट का समय लगता है दो रूपे से लेकर पांच रूपे तक क्या आकरशक दिये बनाई गए हैं महिलाओं का कहना है कि लोगों द्वारा दिये भी पसंद किये जा रही हैं और अब तक कई हजार दियों की बिकरी हो चुकी है कैसे बनाया यह बनाया है क्या से बनाया है ज टेल खोकी है कहा लूपारा जदी हमें प्सक्राणाने प्लुपाराट है हो ए हमिए ज़िक साहर बनाया है धिन का इसाप से लगेशात हुआ है और अब खबर हर्याना के उखलाना से जहां पर दीपावली पर मिट्टी के बने दीपों की मांग पिछले वर्षू की मुकाबले बढ़ रही है तीन साल पहले जहां दीपावली के आगमन पर चायनी सामान की भर्मा रहती थी लेकिन अब लोग इन सामानों से मुह मोल रही है अब की बार फिर से मिट्टी के दीपों का प्रचलन बढ़ने लगा है लोगों ने इस वदेशी माल के खरीद की तरफ अपना रुख किया है इस दिवाली पर पढ़ता दिखाई दे रहा है तो हरियाना के उखलाना से ये खबर हम आप तक पहुचा रहे हैं जहां दिवाली पर मिट्टी के दियों की मांग एक बार फिर से बढ़ने लगी है हालांके जो मिट्टी के दिये बनाने वाले कुमहार है उनका कहना है कि अगर हम बात दो से तीन साल पहले की करें कि अब लोग स्वधेशी की तरफ एक बार फिर से आकर्शित होने लगे हैं स्वधेशी सामानों को अपनाया जा रहा है और इसी कड़ी में मिट्टी के दिये जो बनाया जाते थे जिनका कारोबार एक समय में पूरी तरह से चौपट हो गया था वो एक बार फिर से बढ़ने लगा है और मिट्टी के दियों की मांग लगातार बाजार में बल रही है लोग मिट्टी के दियों को ही खरीदना पसंद कर रही है इन्हीं दियों का उपयोग जो है लोगों की तरफ से अपकी आ जा रहा है अपनी दिवाली को रौशन करने के लिए जानकारी मिल रही है हर कुमारों के चहरे थोड़े बहुत खिलने लगे हैं हालांकि कोरुना का असर है व्यापार अभी भी मंदा है लेकिन पिछले सालों की तुलना में लोगों का रुजहार एक बार फिर से मिटी के बरतन मिटी के दियों की तरफ बढ़ने लगा है आकरशित हो रहे हैं लोग जो क कुमारों के लिए काफी अच्छा है क्योंकि दिवाली कुमारों के लिए भी है और ये आशंका जताई जा रही थी कि हर बार जिस तरह से कुमारों का ये व्यापार मंदा रहता है इस बार कोरुना के प्रभाव की कारण और भी ज्यादा गर्त में चला जाएगा लेकिन ऐस तो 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 सीजन में एक बार फिर से दिये जो हैं बिक रहे हैं मिटी के दियों की मांग एक बार फिर से बाजार में बढ़ने लगी है कि आगे वारे में तो बता रहे है करोना है तल्सक्ण इसमार दियों की मांग बहुत नाएथ जादे थी अब गट गए आप करोना मामारे कारणा भी ये बिए लोग भुत खरिटे हैं क्योंकि बजारों में इतनी बीडनी हो तिसके करन बहुत मांग गटती जा रही है इसमा तो मिटिक के दिये बनाने वाले कारीगर को आपञे सुना वह कह रहे हैं कि मांग जो है कोरुना की कारण घटी है कोरुना का प्रभाव इस बार व्यापार पर साफ तोर पर नज़र आ रहा है ना सिर्फ पुमारोपर अलने जो व्यापारी है उन habit perform पर भी कॉरुना की तरफ से नहीं की जा रही है उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि लोगों के रोजगार चले गए है आर्थिक स्थिति जो है वो डगमगा गई है इस वज़े से लोग अपने बज़ट का ध्यान रखते हुए ही खरीदारी कर रही है तो दिपावली का जो यह त्योहार है कोर बाजारों की इस्थिती बेहदी खराब यहां पर होती हुई दिख रही है लेकिन लोगों ने अब स्वदेशी को अपनाना शुरू कर दिया है यह राहत की बात है लोग स्वदेशी की तरफ बढ़ रही है और हमारे समवादतर राजिव दिवारी से में लाइव हमारे साथ घुड़े हुए है उनसे जान लेते हैं देश भर का हाल की क्या कुछ इस्थि दिपावली पर बाजारों की बनी हुई है राजिव मेरा सवाल यही है हम पूरे देश के बात करेंगे कि अभी कैसी इस्थि दिवारों की नजर आ रही है दिपावली का तोक्त्योहार पर पिश्कें रहा हैं और लियांगाराक कारोना क्熱 भंप इसे कि और जो रहीन हो वाइए जो जो उब जो एक कम किया जाए ताकि पॉलुशन कम हो सके मगर जिस तरीके से बात करें वो कहीं न कहीं से इंदर सराइनी है और सराइन कोशी यह की जा रहे थी कि कहीं न कहीं सरकार कड़े कदम उठाएं मगर पॉलुशन और करोना काल के चलते कहीं न कहीं दिखते जरूर आई हैं जी जिस तरीके से उन्होंने लाइस के लिए पहले अप्लाई किया था लाइस जो उनका खर्चा होनता था ता वह जानी कि वह भी दिया गया उसके बाद में जश्ट दिल्ली सरकार ने एक दम उनके जो प्लाइस से वह कैंसल कर दिये गाए ग्रीन पटाके नहीं बेचे जाएं लेकिन यह जो फैसले लिए गए हैं यह भी तो देश के लिए ही लिए गए हैं काफी सारी चीज़ें हैं सबसे बड़ी बात तो प्रदूशन उसको देखते हुए यह तमाम फैसल लिए गए हैं ऐसे में क्या व्यापारियों की मदद के लिए सरकार की तरफ से आगे कोई स्कीम लाई जाएगी चाहिए वो केंद्र सरकार हो या फिर राज्ये की सरकारे हो पारियों की बात करें तो व्यापारियों के लिए अभी बिल्ली सरकार की तरफ से ना ही केंद्र सरकार की तरफ से एची कोई भी यूजना नहीं आई जिसके वज़े से कहें कि उनका जो नुक्तान है वो कहीं न कहीं भरपाई हो सके मगर अभी तक वो उम्मीद जता के बैठे हुए है कि दिल्ली सरकार कहीं न कहीं उनके लिए कुछ सोचे ताकि जो उनका पैसा लेंगा है वो कहीं न कहीं बहुत ही सा सके बहुत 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 शुक्री है राजीब तमाम जानकारी आपने हम तक पहुंचाई तो त्योहारी सीजन में इस समय वाजारों में रौनक तो है लेकिन लोग खरीदारी कम कर रहे हैं इसलिए व्यापारियों के मुश्किले थोड़ी बड़ी हुई है इसी के साथ इस बुलेटन में इतना ही मुझे दीज़े जाज़त देश प्रदेश के तमाम ताज़ा खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ नमस्कार